कैसे भी एक्सीडेंट होता है, आपका कोई कारण नहीं था एक्सीडेंट करने का, कोई रीज़न नहीं था, लेकिन एक्सीडेंट हो गया। और एक्सीडेंट होने के बाद वो पर्सन जिसका एक्सीडेंट लगा, टक्कर लगी आपकी गाड़ी से या जो भी व्हीकल है आपका, वो पर्सन एक्सपायर हो जाता है। सिक्स। और अगर आप वहाँ से भाग जाते हो, रिपोर्ट नहीं करते हो पुलिस को, तो क्या होगा, सजा को डबल कर दिया जाएगा। देखिए, जब कोई रोड पे एक्सीडेंट होता है तो जनरली वहाँ पर पब्लिक से पिटने के डर से, जनरली क्या होता है, एक्सीडेंट हुआ, पर्सन चाहता है मदद करना, लेकिन वहाँ पर पब्लिक इकट्ठी हो जाती है और पब्लिक को रोक पाना बड़ा मुश्किल होता है। पब्लिक इमीडिएटली क्या रिएक्ट करती है, इस पर्सन ने इसको मार दिया, वो वहाँ पर बेकाबू होती है और पर्सन उस सिचुएशन से बचने के लिए वहाँ से निकल जाता है। हाय फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक आपने देखा है section 106 Bharatiya Nayay Sanhita. अब ये बड़ा ही चर्चाओं में है इस टाइम ये सेक्शन, क्योंकि 25 दिसंबर 2023 को जो नया कानून है उसको लागू कर दिया है। अब ये भारतीय ऑफिशियल गजट जो है उसमें नोटिफाई हो गया है। अब देखिए, मेरे को आज इस सेशन में बुलाया गया है कि सेक्शन evaluate करना है section 304 IPC और section 106 Bharatiya Nayay Sanhita, क्या फ़र्क है। अब इन दोनों के अंदर जब हम फ़र्क की बात करते हैं तो क्या-क्या इसके अंदर चेंजेस आए हैं, क्या पनिशमेंट में चेंजेस आया है और किस तरीके से आप समझेंगे इस पूरे, जब हम इस पूरे इसके अंदर चर्चा करेंगे इस पूरे टॉपिक के ऊपर, तो आपको समझ में आएगा क्या डिफरेंस हुआ है। और ये चर्चाओं में आज की डेट में टॉपिक, क्योंकि थोड़ा सा पनिशमेंट में चेंज करा गया है, थोड़ा सिस्टम में चेंज करा गया है। और अगर मैं बात करता हूँ Bharatiya Nayay Sanhita को लेकर के, तो Bharatiya Nayay Sanhita में ये एक ऐसा सेक्शन है जो इस टाइम सबसे ज़्यादा चर्चाओं में है। बहुत सारे लोग इससे नाराज़ हैं, बहुत सारे लोग खुश हैं। अब इसकी क्या इम्प्लीकेशन होंगे, क्या हमारे कानून पे इसका फ़र्क आएगा, जितने भी यहाँ लॉ स्टूडेंट हैं और जो भी लोग इस टॉपिक को समझने आए हैं आज इस सेशन में, सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं section 304A और section 106 Bharatiya Nayay Sanhita. अब जब हम बात कर रहे हैं इसकी section 304A और section 106 Bharatiya Nayay Sanhita की, तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ इस सेक्शन को जो बोला गया है वो है causing death by negligence. अब causing death by negligence की हम बात करते हैं तो अगर आपका कोई भी ऐसा एक्ट है जहां पर आपके किसी negligence एक्ट के कारण किसी पर्सन की डेथ हो जाती है, तो ये सेक्शन अट्रैक्ट होते हैं। अगर पुराने कानून की बात करते हैं तो वहां पर section 304a IPC attract होता था, और अब नए कानून के हिसाब से section 106 Bharatiya Nayay Sanhita अट्रैक्ट होगा। अब देखिए, जब हम causing death by negligence बोलते हैं तो कैसे कैसे हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे आप सड़क पे जा रहे हैं, गाड़ी लेके चला रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, गाड़ी चलाते हैं, जैसे लोग चलाते हैं ना गाड़ी, हम गाड़ी चला रहे हैं और गाड़ी चलाते चलाते रास्ते में हो सकता है आपका इंटेंशन ना हो या हो सकता है आपका negligence भी ना हो, आपकी छोटी सी गलती के कारण एक्सीडेंट होता है और वहां पर जिसके साथ एक्सीडेंट होता है वो पर्सन एक्सपायर हो जाता है, तो ऐसे में ये सेक्शन अट्रैक्ट हो जाएगा। पहले 304 ए IPC लगता था, अब section 106 Bharatiya Nayay Sanhita लगेगा। तो अभी मेरे पास एक रिसेंट में केस भी आया जहां पर हुआ क्या था कि एक ट्रक ड्राइवर अपना उसका ट्रक खराब हुआ, वो ट्रक ठीक करने के लिए ट्रक से उतरा और ट्रक को खड़ा करके उसने पीछे टायर रखा एक और अपने ट्रक को ठीक करने के लिए गाड़ी से उतर गया और पता नहीं अरेंजमेंट के लिए आगे लग गया। इतनी देर में पीछे से एक ट्रक और आती है, ट्रॉली आती है और वो उसको नहीं देख पाती है रात के समय पे और पीछे से वो हिट करती है ट्रक को और पीछे से हिट गाड़ी करती है और जो ट्रक पीछे से हिट करता है उसका ड्राइवर की वहाँ पर डेथ हो जाती है। क्योंकि अब वो 25 दिसंबर से पहले हुआ है, पहले ये काम हो चुका है, तो उस पर पुराना लॉ इंप्लीमेंट होगा, that is section 304A IPC, जहां पर सजा के प्रावधान है। वो क्या है मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अब देखिए, अगर अब ऐसा होता है तो अब इसके अंदर सेक्शन लगेगा Bhartiya Nayay Sanhita का section 106। अब क्या फर्क है, सबसे पहले हम बात करते हैं पनिशमेंट की, क्या पनिशमेंट में क्या चेंज हुआ है। देखिए, जब हम पनिशमेंट की बात करते हैं तो पहले हम बात करते हैं IPC का section 304A। यहां पर क्या पनिशमेंट थी, यहां पर causing death by negligence, ठीक है, जो मैंने आपको बताया। सजा क्या थी इसके अंदर, 2 इयर्स और फाइन और बोथ। देखिए और लगा हुआ है यहां पर, ध्यान रखिएगा, 2 साल की सजा या फिर फाइन या फिर दोनों। अब बात करते हैं हम Bhartiya Nayay Sanhita के section 106 की। अब इस सेक्शन को जब इवेल्युएट करते हैं तो यहां पर जो सजा दी गई है वो दी गई है 5 इयर्स एंड फाइन। यहां थोड़ा सा डिफरेंस है, देख लीजिए, यहां और लगा हुआ है और यहां पर जो है एंड है, बड़ा ही फर्क है इन दोनों वर्ड्स में। क्योंकि जब हम और की बात करते हैं तो वहां पर सजा का प्रावधान था 2 साल या फिर फाइन, मतलब फाइन भी लग सकता था, 2 साल की सजा भी हो सकती थी। और यहां पर अब इन्होंने क्लियर कर दिया है कि फाइन भी लगेगा और सजा भी 5 साल की होगी, मतलब फाइन भी लगेगा कंपलसरी और सजा भी होगी। कितनी होगी वो जज का डिस्क्रिप्शन है। अब इसके अलावा इन्होंने बोला है अगर कोई डॉक्टर है, अगर कोई डॉक्टर है तो उसके लिए क्या सजा होगी, 2 साल की होगी। ये बात आ गई पनिशमेंट की। अगर हम पनिशमेंट की बात करते हैं, अब हम बात करते हैं इसके अंदर, क्योंकि हमने जब डॉक्टर की बात करी तो एक फर्क बहुत ज़्यादा जो आया है, IPC के section 304 के अंदर कहीं पर भी ये नहीं बोला गया कि ये पर्टिकुलर सेक्शन किसी मेडिकल प्रोफेशनल के लिए है। पहले क्या होता था, अगर कोई सड़क पे एक्सीडेंट हो गया और वहां पर कोई पर्सन मरता था तब भी 304 ए लगता था। आप घर बनवा रहे हैं, लेबर काम कर रही है, फ्लोर पे चढ़ी हुई है, वहां से गिर गई, लेबर मर गई उसके अंदर, सेक्शन क्या लगेगा मालिक के ऊपर, 304 ए। आपकी फैक्ट्री है, फैक्ट्री में एक लेबर काम कर रही है, मशीन पे काम कर रही थी, करंट लग गया, मर गया, क्या सेक्शन लगता था, 304 ए। अब ये सब क्या है, causing death by negligence है। लेकिन वहां पर 304 ए के अंदर किसी भी मेडिकल प्रैक्टिशनर के बारे में डिफरेंट से नहीं बोला गया था। लेकिन Bhartiya Nayay Sanhita 1061 के अंदर बताया गया है किसको, मेडिकल प्रोफेशनल को अलग कर दिया गया है। अगर आपके किसी negligence के कारण कोई डेथ होती है तो वहां पर जो सेक्शन लगेगा 106 लगेगा Bhartiya Nayay Sanhita का, जिसमें सजा का प्रावधान दिया गया है 5 साल एंड फाइन। लेकिन अगर हम बात करते हैं कोई मेडिकल प्रैक्टिशनर ये काम करता है तो उसको 2 साल की सजा होगी। तो यहां पर एक्सप्रेसली बताया गया है इसको, अब इसको अलग कर दिया गया है। इसका मतलब negligence तो है लेकिन इसको अलग कर दिया गया और सजा उसके अंदर जो बताई गई है वो 2 साल की है। अब आगे हम इसमें बात करते हैं और क्या फ़र्क है इसके अंदर। अब देखिए ये सेक्शन सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट जो क्रिएट करता है, इसका जो सबसे ज़्यादा स्पेसिफिक कारण है हल्ला होने का, वो है section 106 का 2 सब पार्ट 2। ये सबसे ज़्यादा हल्ला इस कारण से हो रहा है। सज़ा तो बढ़ाई दी गई है लेकिन सज़ा बढ़ाने के साथ साथ इसको सेक्शन को यही नहीं रोका गया है। ये क्या बोलता है देख लेते हैं। पहले हम section 304A की बात करते हैं। ये क्या कहता है, general in the language covering any rash और negligent act not amounting to culpable homicide. अब और 106 क्या बोलता है, इसने इंट्रोड्यूस कर दिया specific provision for causing death by rash and negligent driving. 304 ए के अंदर कहीं पर भी स्पेसिफिक नहीं दिया गया रैश एंड नेग्लिजेंट ड्राइविंग के बारे में, वहां बोला गया negligence के बारे में। तो रैश एंड ड्राइविंग, जब कोई रैश ड्राइविंग करता है, तेज गाड़ी चला रहा है और negligence मैनर में गाड़ी चला रहा है, ध्यान नहीं दे रहा है गाड़ी चलाते वक्त, तो वहां पर 304 ए अट्रैक्ट होता है। अब लेकिन अब क्या होगा, 106 होगा इसके अंदर Bhartiya Nayay Sanhita का। और 106(2 के अंदर मैंने बोला ना यहां तक नहीं रोका गया, 5 साल की सजा बताई और फाइन बताया, इसको यहीं तक नहीं रोका गया, इसको आगे बढ़ा दिया गया। क्या बोला गया इसके अंदर, if the vehicle escape without reporting the incident to the police और a magistrate, the punishment includes which may term extend to 10 years and a fine. मतलब क्या, आप ये समझ लीजिए, सबसे ज़्यादा हल्ला होने का कारण ये है। एक्सीडेंट होता है, मैं एग्जांपल के तौर पे एक्सीडेंट बता रहा हूँ, आप गाड़ी चला रहे हैं, रोड पे जा रहे हैं, आ, कैसे भी एक्सीडेंट होता है, आपका कोई कारण नहीं था एक्सीडेंट करने का, कोई रीज़न नहीं था, लेकिन एक्सीडेंट हो गया। और एक्सीडेंट होने के बाद वो पर्सन जिसका एक्सीडेंट लगा, टक्कर लगी आपकी गाड़ी से या जो भी व्हीकल है आपका, वो पर्सन एक्सपायर हो जाता है। सेक्शन लगेगा 106। और अगर आप वहाँ से भाग जाते हो, रिपोर्ट नहीं करते हो पुलिस को, तो क्या होगा, सज़ा को डबल कर दिया जाएगा। मतलब क्या है, आप एक्सीडेंट करते हो या आपसे एक्सीडेंट होता है, पर्सन एक्सपायर हो जाता है, आप खुद पुलिस को बुलाते हो, तो वहाँ पर सज़ा का प्रावधान दिया गया है 5 साल का और फाइन। और अगर आप वहाँ से भाग जाते हो तो सज़ा का प्रावधान कितने का हो जाएगा, 10 साल का।
अब ये बड़ा ही ट्रिकी सिचुएशन है। होता क्या है, देखिए जब कोई रोड पे एक्सीडेंट होता है तो जनरली वहां पर पब्लिक से पिटने के डर से, जनरली क्या होता है, एक्सीडेंट हुआ, पर्सन चाहता है मदद करना, लेकिन वहां पर पब्लिक इकट्ठी हो जाती है और पब्लिक को रोक पाना बड़ा मुश्किल होता है। पब्लिक इमीडिएटली क्या रिएक्ट करती है, इस पर्सन ने इसको मार दिया, वो वहां पर बेकाबू होती है और पर्सन उस सिचुएशन से बचने के लिए वहां से निकल जाता है। अब अगर आप ऐसा करते हो तो आपको क्या होगा, सजा का जो प्रावधान है वो 5 साल से बढ़ के 10 साल का हो जाएगा। और एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है यहाँ पर, क्योंकि पहले जो 304 ए की बात करते हैं, ये 304 ए पहले जो था ये bailable offense था, और अब जो ये section 106 बनाया गया Bhartiya Nayay Sanhita का, ये नॉन bailable offense है। मतलब क्या है, अब समझ लीजिए अगर एक्सीडेंट करा तो मुसीबत, सबसे पहले आपको कोर्ट में जाकर के बेल लेनी पड़ेगी, ठीक है। और अगर आपने वहां से पिटाई से बचने के डर से अगर वहां से खिसक लिए तो समझ लो आपकी तो मुसीबत बढ़ गई है, जो 5 साल की सजा थी वो बढ़ के 10 साल की हो जाएगी, और वो एक तरीके से ग्रीवियस ऑफेंस माना जाएगा हमारे कानून की नज़र में। हो सकता है आपको बेल भी ना मिले। कोर्ट में जाएंगे, एक्सीडेंट किया है, पर्सन एक्सपायर हो गया, गलती किसकी है तो वो बाद में ट्रायल में होगा साबित, क्योंकि negligence था या नहीं था ये तो आप कोर्ट में साबित करेंगे ना। कोर्ट में जाएंगे, ट्रायल चलेगा, एविडेंस देंगे, आप बोलेंगे जी मेरी तो कोई गलती नहीं थी, सामने वाला ही तेजी से आता, negligence तो उसका था जिसकी गाड़ी के कारण एक्सीडेंट हुआ। अब ये तो आप कोर्ट में प्रूव करेंगे। अब बंदा पर्सन मर गया है, आपके ऊपर केस रजिस्टर्ड हो गया, अब आप कोर्ट के जाओ और एविडेंस के अंदर प्रूव करो। और अगर आप वहाँ से खिसक लिए, अगर आपने वहाँ से पिटाई के डर से, पब्लिक की पिटाई के डर से बचने के लिए वहाँ से निकल लिए, तो समझ लो आपके लिए तो मुसीबत क्रिएट हो गई है। तो अब ये बड़ी ट्रिकी सिचुएशन है और इसीलिए चर्चाओं का विषय बना हुआ है। खास करके जो जितने भी ट्रांसपोर्ट के लोग हैं, जो ट्रक ड्राइवर्स हैं, बस के ड्राइवर्स हैं, उनके लिए बड़ी सिचुएशन ख़राब हो गई है। क्योंकि पहले ऐसा होता था ये bailable offense था, क्योंकि ऑफेंस तो है, देखो आपके किसी एक्ट के कारण कोई पर्सन एक्सपायर हो गया, ऑफेंस तो है, 2 साल की सजा थी, bailable offense था, लेकिन वहाँ पर हरासमेंट नहीं थी। अब क्या होगा, अब अगर इस एक्ट के अंदर आप आते हैं, अगर आप इस सिचुएशन में पहुँचते हैं तो आपके लिए मुसीबत होने वाली है। तो negligence को मैंने बताया, negligence जरूरी नहीं है गाड़ी चलाते वक्त होता है, और भी कारण हो सकते हैं negligence के। जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप फैक्ट्री चलाते हैं, करंट लगने से लेबर मर जाती है, इस तरह के भी बहुत सारे केसेस आते हैं। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर आई है। अब हम बात करते हैं इसके अंदर के इसके फीचर्स और क्या है, इसके बारे में जो मैंने बताया है। IPC section 304 साइलेंट था किस चीज़ के ऊपर, रिपोर्टिंग के ऊपर, जो मैंने अभी आपको बताया कि रिपोर्टिंग करनी जरूरी है। यहाँ साइलेंट था, कोई ऐसा कुछ नहीं था कि भैया रिपोर्टिंग करनी कोई ज़रूरी है या नहीं है, ठीक है, वो साइलेंट था इसके ऊपर। लेकिन Bhartiya Nayay Sanhita के 106 ने क्या बोल दिया, impose an additional obligation if death result from rash and negligent driving and the driver escape without reporting the promptly, the punishment intensify हो जाएगी। 5 साल से बढ़ के दस साल की हो जाएगी। तो देखिए अब ये पूरा विषय मैंने आज आपका रखा है कि section 304 ए IPC और Bhartiya Nayay Sanhita का section 106। तो अब अगर आप रोड पे गाड़ी लेके जा रहे हैं तो थोड़ा सा अलर्ट होके रहिए, कोशिश कीजिए गाड़ी को रैश मत चलाइए। खैर रैश के बारे में नहीं है क्योंकि ये सेक्शन पे स्पेसिफिकली रैश ड्राइविंग को लिख दिया गया है, ये नेग्लिजेंट एक्ट के बारे में है। और नेग्लिजेंट एक्ट क्या है ये मैंने आपको बता दिया। आप गाड़ी चला रहे हैं और आपके किसी नेग्लिजेंसी के कारण, मान लीजिए आप सड़क पे गाड़ी चला रहे हैं और आपको झपकी आ जाती है और झपकी आने से एक्सीडेंट होता है, ये भी नेग्लिजेंट एक्ट है। मतलब ऐसा नहीं है कि झपकी आया तो आप ये बोल देंगे कि झपकी आ गई जी मेरे को, ये नेग्लिजेंट एक्ट थोड़ा है, नेग्लिजेंट है। अगर आप तेज गाड़ी चला रहे हैं, मतलब रोड पे दिया गया स्पीड का एक पैरामीटर दिया हुआ है कि 80 की स्पीड से गाड़ी चलानी है और आप वहाँ पर 100 की स्पीड से गाड़ी चला रहे हैं और एक्सीडेंट होता है तो नेग्लिजेंट एक्ट होगा। अब आप कहेंगे सर मान लीजिए अगर हम 80 की स्पीड से गाड़ी चला रहे हैं और एक्सीडेंट हो जाता है और वहाँ पर जो स्पीड दी गई है वो 100 की दी गई है, तो क्या वो नेग्लिजेंट एक्ट नहीं होगा? It depends, it depends. क्योंकि डिपेंड कैसे करेगा, क्योंकि जब पर्सन रिपोर्ट करता है तो वहाँ पर जनरली ये लिखा जाता है, हमने जितनी भी एफ I R पढ़ी है 304 की आज तक, कि गफलत सिचुएशन में गाड़ी चला रहे थे, रैश ड्राइविंग कर रहे थे। अब वो कर रहे थे या नहीं कर रहे थे, किसकी गलती है, मैंने बोला it's a matter of trial, ये तो बहुत बाद में आएगा, कोर्ट में केस जाएगा, वहाँ चलेगा। लेकिन अब अगर आप गाड़ी चला रहे हैं, एक्सीडेंट होता है और एक्सीडेंट होने के बाद अगर पर्सन मर जाता है तो समझ लीजिए section 106 लगेगा, 5 साल की मिनिमम सजा है, साथ में फाइन लगेगा, और अगर आप वहाँ से निकल जाते हैं तो वहाँ पर आपकी मुसीबत और बढ़ जाएगी। साथ ही मैं इसके अंदर बता रहा हूँ, अगर आप फैक्ट्री ओनर हैं, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, आप फैक्ट्री ओनर हैं तो ऐसे जितने भी चीज़ें होती हैं जो सेफ्टी के लिए ज़रूरी हैं वो ज़रूर अरेंज कर दीजिए अपनी फैक्ट्री में, क्योंकि अभी तक अगर फैक्ट्री में किसी लेबर की डेथ होती थी तो वहाँ पर 304 ए लगता था, वहाँ पर bailable offense था, इसलिए समस्या नहीं आती थी, थाने में जाते थे आपको बेल मिल जाती थी, केस चलता था, लंबे टाइम तक केस चलता था और 2 साल की मैक्सिमम सजा थी और उसको एक तरीके से बड़ा ग्रीवियस नहीं माना जाता था। लेकिन अब इसके अंदर 5 साल की सजा है और अगर आप फैक्ट्री ओनर है, आप रिपोर्ट नहीं करते हो, आप उससे बचने की कोशिश करते हो तो 10 साल की सज़ा हो जाएगी। तो इस तरीके से आज हमने इवेलुएट करा है पूरा क्या डिफरेंस है section 304 ए IPC और section 106 Bhartiya Nayay Sanhita. अब इससे रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो, क्योंकि आज ये लाइव सेशन है, आ, मैंने आपको बता दिया, कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं मेरे से ऑफलाइन अभी पूछ सकते हैं। इसके अलावा क्योंकि मैं इसको, इस वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पर डालूंगा, अगर किसी का कोई भी क्वेश्चन है इस सेक्शन से रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं ज़रूर आपका आंसर करने की कोशिश करूंगा। अब ये कानून थोड़े समय में इम्प्लीमेंट हो जाएगा, सभी कोर्ट्स के अंदर इस कानून के हिसाब से काम होना शुरू हो जाएगा। हाँ, एक क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है जो बहुत सारे लोग मेरे से पूछ रहे हैं बार बार कि जी पुराने केसेस पे भी इम्प्लीमेंट होगा क्या ये?
तो समझ लीजिए पुराने केसेस पे पुराना कानून ही चलेगा, पुरानी किताबें खराब नहीं हुई हैं। अगर आप लॉ स्टूडेंट हैं, आपको लग रहा है कि भाई हमें भी प्रैक्टिस में आना है, तो क्या हम पुरानी किताबें पढ़ना छोड़ दें? नहीं, पढ़नी पड़ेंगी। जो पुराने केसेस हैं, जो जब ये कानून लागू होगा, क्योंकि अभी तो इसको नोटिफाई कर दिया गया है, लेकिन अब ये लागू कब से होगा पता लगेगा, इसकी डेट आ जाएगी। जिस दिन से ये कानून लागू होगा उसके बाद के जो इंसिडेंट होंगे, जो उसके बाद के केसेस एफआईआर होंगी, उन कानून उसके ऊपर ये कानून लागू होगा। लेकिन उससे पहले के जितने भी केसेस कोर्ट के अंदर जा चुके हैं या एफआईआर रजिस्टर्ड हो चुकी है, अंडर इन्वेस्टिगेशन है, तो वो पुराने कानून के हिसाब से ही चलेगा। तो और मैं इसके लिए बता देता हूँ, सेक्शन भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता का सेक्शन 531 आप रेफर कर सकते हैं, उसको पढ़ सकते हैं। वहाँ पर सेविंग क्लोज दिया गया है, वहाँ पर बताया गया है कि पुराने जितने भी केसेस होंगे वो पुराने कानून के हिसाब से ही चलेंगे। तो आप देखिए, एडवोकेट के लिए तो काम बढ़ गया है, दोनों किताबें पढ़नी पड़ेंगी। आप अगर लॉ स्टूडेंट है तो आपको आईपीसी भी पढ़नी पड़ेगी, Bhartiya Nayay Sanhita भी पढ़नी पड़ेगी। तो अगर आपका इसके अलावा कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर जरूर करूंगा। So thanks for inviting me, आपने बड़े ही अच्छे से पूरे सेशन को लिया और मैं जो भी ऑर्गेनाइजर्स हैं उनका धन्यवाद करता हूँ आज के सेशन में मुझे बुलाने के लिए। आने वाले किसी और सेशन में जरूर मिलेंगे आपसे। Thank you.